नमस्कार, TV9 Delhi NCR देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं प्रतिज्ञा कश्यप। आइए देखते हैं Delhi NCR top nine. Delhi समेत पूरे देश में गुरु नानक देव जी की जयंती बड़े धूमधाम से मनाई जा रही है। गुरु पर्व के अवसर पर दिल्ली के सभी गुरुद्वारे को भी सजाया गया है। लोग सुबह से ही गुरुद्वारों में जाकर मत्था टेक रहे हैं। इस मौके पर दिल्ली के बंगला साहिब गुरुद्वारे को भी सजाया गया। गुरु पर्व के मौके पर बंगला साहिब में प्रभात फेरी निकाली गई। सुबह से ही कीर्तन और लंगर का आयोजन किया गया। कार्तिक पूर्णिमा के दिन सिखों के पहले गुरु नानक देव का जन्म हुआ था। आज साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगा। पंद्रह दिनों के अंदर लगने वाला ये दूसरा ग्रहण है। इससे पहले 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लगा था। साल का आखिरी पूर्ण चंद्र ग्रहण देश के कई शहरों में दिखाई दिया। चंद्र ग्रहण का सूतक सुबह आठ बजकर बीस मिनट पर शुरू हुआ और शाम छह बजकर अट्ठारह मिनट पर समाप्त हुआ। चंद्र ग्रहण से नौ घंटे पहले सूतक मनाया जाता है। सूतक काल के दौरान पूजा पाठ और शुभ कार्य वर्जित होता है। अलग अलग इलाकों में चांद निकलने का समय अलग अलग होता है, इसलिए ग्रहण के सूतक का समय भी अलग अलग रहा। दिल्ली के लोग एक ओर जहां पोल्यूशन से परेशान हैं, तो वहीं दूसरी ओर नवंबर के महीने में बढ़ते तापमान से गर्मी बढ़ गई है। वैसे तो नवंबर के महीने में हल्की ठंड पड़ती है, लेकिन तेरह साल बाद नवंबर में अधिकतम तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इससे पहले साल 2008 में इसी महीने में इतना ही तापमान दर्ज किया गया था। वहीं आज के एक्यूआई की बात करें तो उसमें सुधार देखा गया। दिल्ली का एक्यूआई 324 रहा, वहीं नोएडा में तीन सौ छप्पन और गुरुग्राम में तीन सौ पंद्रह एक्यूआई दर्ज किया गया। जेल में बंद सुकेश चंद्रशेखर की चौथी चिट्ठी अब सोशल मीडिया में वायरल हो रही है। इस चिट्ठी में सुकेश ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हमला बोला है। साथ ही इन चिट्ठियों की टाइमिंग को लेकर उठ रहे सवालों पर जवाब दिया। चिट्ठी में सुकेश ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उनकी टीम साल 2016 से ही वसूली कर रही है और इसका पूरा रिकॉर्ड उसके पास है। सुकेश ने लिखा, मैं केजरीवाल को कहता हूं कि ड्रामा बंद करो, आप मुद्दे को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हो। इस चिट्ठी में उसने मनीष सिसोदिया के भी एक बयान को घसीटने की कोशिश की। सुकेश चंद्रशेखर की चौथी चिट्ठी के बाद दिल्ली में राजनीति गर्मा गई है। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां सीएम अरविंद केजरीवाल पर हमलावर हैं। बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने सुकेश चंद्रशेखर, सत्येंद्र जैन और सीएम अरविंद केजरीवाल का लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने की मांग की। बीजेपी के नेताओं ने दिल्ली में हाथों में बैनर पोस्टर लेकर केजरीवाल के खिलाफ प्रोटेस्ट किया। सुकेश के आरोपों पर राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने अरविंद केजरीवाल पर तीखा हमला किया। गहलोत ने कहा कि केजरीवाल बताएं कि आपकी बीजेपी से कितने में डील हुई है। गहलोत ने सवाल पूछते हुए कहा कि कितने करोड़ की डील हुई है, पांच हजार करोड़ की हुई है या कम हुई या ज्यादा, आपको बतानी चाहिए।
बीजेपी के आरोपों पर सीएम अरविंद केजरीवाल का पलटवार, ट्वीट कर लिखा, पंजाब चुनाव से पहले पीएम बोले केजरीवाल आतंकवादी है, गृह मंत्रालय ने जांच बिठा दी, क्या हुआ उसका? अब गुजरात और एमसीडी इलेक्शन के पहले कह रहे हैं कि केजरीवाल भ्रष्ट हैं। अरे केजरीवाल आतंकवादी या भ्रष्ट हैं तो गिरफ्तार करो ना, गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे? केजरीवाल ना आतंकवादी हैं और ना भ्रष्ट हैं। केजरीवाल जनता का लाडला है, इससे बीजेपी को तकलीफ है। दिल्ली में महिलाओं के बीच एक सर्वे किया गया जिसमें चौंकाने वाले फैक्ट्स सामने आए हैं। दिल्ली की सैंतीस फीसद से अधिक महिलाओं का मानना है कि पिछले तीन वर्षों में उनकी शराब की लत में बढ़ोतरी हुई है। कम्युनिटी अगेंस्ट ड्रंकन ड्राइविंग यानी सी ए डी डी एन जी ओ ने इस पर सर्वे करते हुए रिपोर्ट जारी किया है। इस सर्वे में कोरोना के कारण लगाए गए लॉकडाउन, शराब की उपलब्धता में तेजी और खर्च के तरीके में बदलाव को महिलाओं में शराब की खपत की वृद्धि का जिम्मेदार माना गया है। पैंतालीस प्रतिशत से अधिक महिलाओं ने कहा कि उनके पीने की आदत बढ़ने का कारण स्ट्रेस है। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में दिल्ली सरकार में मंत्री सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। स्पेशल जज विकास ढोल की कोर्ट में जमानत याचिका का विरोध करते हुए ईडी ने कहा कि सत्येंद्र जैन न ही महिला हैं, न ही बीमार हैं और न ही उनकी उम्र 60 साल से ज्यादा है। जैन के खिलाफ एक करोड़ से ज्यादा की रकम का केस है, ऐसे में उनको जमानत नहीं दी जानी चाहिए। ईडी ने कोर्ट से कहा कि यह एक प्रभावशाली राजनेता से जुड़ा हुआ मामला है जो न सिर्फ पैसों का हेरफेर कर रहा था बल्कि ब्लैक मनी को व्हाइट भी कर रहा था। गाजियाबाद के विजयनगर वार्ड नंबर तीन के लोगों ने नगर निगम से शिकायत की है कि उनके घरों में सीवर का गंदा और बदबूदार पानी आ रहा है। लोगों का आरोप है कि पिछले कई दिनों से सप्लाई की पानी गंदा और बदबूदार आ रही है। कई बार इसको लेकर शिकायत की गई, लेकिन अधिकारी इस पर कोई सुध नहीं ले रहे। गंदे पानी की सप्लाई विजयनगर कई इलाकों में आ रही है। इस इलाके में करीब एक हज़ार परिवार रहते हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक गंदा पानी पीने की वजह से दो सौ से अधिक लोग बीमार हो चुके हैं। टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा को नेट प्रैक्टिस के दौरान चोट लग गई। हालांकि राहत की बात यह रही कि कुछ देर रेस्ट करने और मामूली इलाज के बाद वो फिर नेट प्रैक्टिस करते हुए नजर आए। दस नवंबर को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भारत का इंग्लैंड से मुकाबला होगा। इसी के साथ Delhi NCR टॉप नाइन में आज के लिए इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV nine Delhi NCR. नमस्कार।
Delhi NCR की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा channel TV9 Delhi NCR. साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate T V nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R.